श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। गुरुजी Prdeep Mishra ji के सुपुत्र की आज जो है कथा का अंतिम दिन था। ऐसे में गुरुजी Prdeep Mishra ji भी एक पिता होने के नाते कथा मंच पर आए और बहुत सुंदर सुंदर जानकारी और कई तरह की बातें हम सभी को जानने समझने को मिली, जो कि अपने आप में अद्भुत थी। सबसे पहले आशीष जी भैया ने बड़े उत्साहित स्वर से कहा कि हम सभी शिव भक्तों का यह अनुरोध है, यह प्रार्थना है गुरुजी की हर महीने जो गुरुजी के सुपुत्र है राघव मिश्रा जी की, उनकी कथा नियमित रूप से कराई जाए ताकि हम सभी को कुछ नया जानने समझने को मिले और जीवन धन्य हो जाए। ऐसे में गुरुजी कुछ खास तो इस बारे में बोले नहीं, परंतु श्रवण करते रहे, सुनते रहे। उसके पश्चात गुरुजी ने अपने आप में अद्भुत बात कही, जो कि, अ, जो वहाँ पर विराजमान महिला के बारे में थी। वह महिला जो है अपने, अ, साथ एक पत्र लेकर आई थी, साथ ही कह रही थी कि हम सभी जो है एक, अ, जो गुरुजी के ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट है उसमें भी कुछ भक्त ऐसे आए जिन्होंने, अ, जो एक पत्रकार जी थे उन्होंने स्पष्ट स्वरूप में कहा कि यहाँ का खाना, यहाँ का पानी और यहाँ के कंकर स्वरूप में अलग ही बात है। यहाँ के पूजन की महिमा उन्होंने बताई। आप सभी इंस्टाग्राम में उनके चैनल के माध्यम से देख सकते हैं, जो कि अपने आप में अद्भुत भक्तों का अनुभव रहा है, उसे भी साझा किया जा रहा है। साथ ही गुरुजी Prdeep Mishra ji ने आज दोबारा से हमेशा ही वह एक लोटा जल सब समस्याओं के हल और हमेशा ही कंकर संकर में विश्वास की बात बताते हैं, वह उन्होंने बात बताई, जो कि अपने आप में सुनकर विशेष ज्ञान अर्जित करने में सहायक होती है। गुरुजी कहते हैं महादेव पर अगर विश्वास रखते हैं तो भारी से भारी रोग कटता है, संतान प्राप्ति होती है और दुख दरिद्रता का भी अंत होता है। ऐसे में हम सभी को भी नियमित पूजा पाठ, शिव भक्ति और ज्ञान को विशेष तौर पर अपनी ज़िंदगी में धारण करना है और राह से भटकना नहीं है। गुरुजी की जो बात है वह अपने आप में अद्भुत है। कल आज जो है लाइव कथा का प्रसारण थोड़ा सा ही हो पाया, कोई टेक्निकल जो है प्रॉब्लम आ गई होगी, कहीं ना कोई कोई बात रही होगी, परंतु अन्य माध्यमों से यह बात निकल कर आ रही है कि गुरुजी ने विशेष कोई उपाय इत्यादि तो नहीं बताया, परंतु खास तौर पर उन्होंने बेलपत्र की महत्वता बताई, एक लोटा जल की महत्वता बताई और शिवभक्ति की बात बताई, जो कि अपने आप में अद्भुत है। अब तो पूर्ण रूप से हम सभी को यही आस है, यही उम्मीद है, बस 6 मई का पावन पवित्र दिन आए, जिस दिन गुरुजी परतवाड़ा की पावन धरा पर अपने सुवचन हमसे कहें और हम सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे पर तक जो है आस्था टीवी और, अ, लाइव जो है गुरुजी के चैनल पर उस कथा का रसवादन कर सके, जो कि अपने आप में अद्भुत है। आप सभी भी मेरे साथ उत्साहित हैं और अपने आप में उस कथा को सुनने के लिए प्रेरित है तो हर हर महादेव कमेंट्स में ज़रूर से लिखिएगा। साथ ही गुरुजी ने यह बात बहुत पहले ही हम सभी को बतला दी है कि अगर आप सभी कथा सुनते, सुनने के लिए आए ना, तो अपने साथ पानी की बोतल, एक छाता और जो है बैठने के लिए थोड़ा सा एक चटाई वगैरह ज़रूर से लाएं। और साथ ही परतवाड़ा की भी यह खबरें आ रही हैं कि वहाँ कम से कम एक लाख लोगों के बैठने की व्यवस्था पंडाल में हो चुकी है और वहाँ पूर्ण रूप से जो है तैयारी अब जोरों में है। बस अब दो तीन दिन की ही बात है जब हम गुरुजी की कथा अपने आप में सुंदर स्वरूप में श्रवण कर पाएंगे और नए सिरे से हम सभी शिव भक्ति के मार्ग पर अग्रसर होंगे। तो आज की कुछ खास जानकारियाँ तो थी नहीं, यही थी, फिर भी मैंने सोचा आप सभी को बतलाते हुए चलूँ ताकि आप किसी भ्रम की स्थिति में ना आए, मन में कोई भी किसी भी स्वरूप में दुविधा न लाएं। गुरु जी की कथा होगी, हर स्वरूप में होगी और 6 मई से हम सभी तैयार हैं इस कथा का श्रवण करने के लिए। तो आप सभी के लिए भी वीडियो उचित और चैनल जो है विशेष जानकारी भरा रहता है, तो लाइक करें, शेयर करें। हर हर महादेव कमेंट्स में लिखना ना भूलें।